नमस्कार दोस्तो सुआगर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज कि इस वीडियो पर मैं आपको बता हूँगा कि कैसे आप अपने रेट मी 9 पर DSLR केमरा सेटिंग कैसे कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तो यहाँ पर DSLR केमरा पर होते क्या क्या है वो आप पहले जान रिजएगा उसके बाद दोस्तो यहाँ पर समझेगा कि आपको सेटिंग किस प्रकर से करना है कैसे आपको DSLR केमरा का व्यू मिलेगा आपके फोतो पर ठीक है तो आज के इस वीडियो पर हम यही चीज़ बात करने वाले तो दोस्तों अगर आपको भी जानना है कैसे यह सेटिंग आप कर सकते पोसिबिली वाइस तो आप वीडियो को पुरा जरू देखना वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकुन को क्ल और यहाँ पर दोस्तों में आपको सेटिंग बता रहता हो ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों में अपने एक दूसरे दूसरे जो मोबाईल पर झाल हो आपको करना किया है आप portrait mode को select कीजिए और दोस्तो DSLR पर होता क्या है background blur होते है camera quality अच्छे होते है camera का focus अच्छा रहते है ठीक है तो वो होते है DSLR camera settings और दोस्तो ऐसा नहीं कि सभी DSLR पर की camera के background जो है blurry होते है ऐसा नहीं है वो दोस्तो setting के वज़े से ऐसा होते है तो अगर आप setting करते है DSLR पर तो दोस्तो आपको blur background मिल जाते है ठीक उसी तरह आपको अगर blur background चाहिए DSLR camera के setting के साथ तो आपको ये portrait mode select करना होगा क्योंकि दोस्तो portrait mode ऐसा mode है जो कि आपको background blur में ही दिखाए देगा आपको बस tap करना है आपने फोटो के उपर में और focus करवा देना है ठीक है आप देख सकते है जैसे कि ये picture जो यहाँ पर दिखाए देर है ये भी DSLR से लिया गया है तो ठीक इसी तरह से आपका picture यहाँ पर निकलेगा ठीक है सबसे पहले तो आपको ये setting portrait mode पर डलना है उसके बाद आपका जो यहाँ पर AI system है उसको on कर लेना है ठीक है AI camera को on करना है 3 dots पर click करना है camera frame rate को जो है आपको full पे set करना होगा ठीक है camera frame को full पे set करे उसके बाद दोस्तों आपको filter बगएरा add करना है तो आप यहाँ से कर सकते है ठीक है कुछ आपके जो photo quality उसमे beauty आ जाएगा filters आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते है किस तरक आपको filter चाहिए वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है beauty आप set कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप एक बहुरी अच्छा focus लेके यहाँ पर आप camera को use कर पाओगे उसके बाद camera setting पर क्या है आएगे देखते है कुछ काम का चीज़ यहाँ पर मिल जाते हैं तो आच्छी बात है तो दोस्तों open करती है यहाँ पर एक चीज़ दिखिया मुझे यह mode focus and shoot इसको enable करना ना भूले ठीक है यह आपको बहुत मदद करेगा जब आप DSLR camera यहाँ पर setting कर रहे क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपका जो photo है उसको यहाँ पर focus भी किया जाएगा और shoot भी करेगा ठीक है तो बस यह setting आप यहाँ से enable कर ले उसके बाद दोस्तों जैसे जैसे मैंने कहा है उसको आप use कर लिजे ठीक है यहाँ पर वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं आपको simple से समझा रहा हूँ और दोस्तों अगर आप इस device को use करते हैं ठीक है तो उसमें दोस्तों आपको बहुदी clarity मिल जाएगा camera के अंदर पर ठीक है आप एक बार try करके देखे camera quality एकदम यहाँ पर दोस्तों perfect आपको मिलेगा थोड़ा सा दोस्तों practice करने के बार आपको perfect shot मिल जाएगा आपकी camera पर portrait mode यूज करें अगर आपको जो है दोस्तों यहाँ पर DSLR के background जैसा चाहिए अगर आपको दोस्तों normal background चाहिए तो 48 megapixel को भी आप यूज कर सकते हैं इससे काफी अच्छा quality आपको मिल जाते हैं आपके phone पे ठीक है 48 megapixel ultra white HD is on यानि कि ultra white camera angle से आप पूरा picture को क्लिक कर सकते हैं ठीक है तो आप यह भी यूज कर सकते हैं अगर आपको normal picture क्लिक करना है वह भी DSLR मोड पे तो दोस्तों यह setting आपको मिल जाते हैं इसको यूज करके देखें बहुत ही कमाल का setting है तो इस प्रकार से दूस्तों आप दीरे दीरे करके पूरा setting समझ जाओगे सीख जाओगे और आपको shot अच्छे अच्छे मिलना शुरू हो जाएगा आपके device पर ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतने camera improvement के लिए आपको mobile जो है उसको update करते रहना है आपके जो software है उसको update करते रहना है तो उससे आपका camera पर जो है improve होते रहेगा तो आज के इस वीडियो पर बस इतने व